क्योंकि इस समय में आप अच्छा खासा धन अर्जित कर सकते हैं, व्यापार में अचानक तेजी देखने को मिलेगी, आसानी से जबरदस्त धन का आगमन होगा, आप माला माल बन जाएंगे, सहकर्मियों का साथ आपकी उन्नती में सहायक होगा, किसी समस्या को अपने उपर हा पैसा लगा रखा है, उन्हें भी इस समय लाभ मिलने की संभावना है, इसलिए अपने चारों और ध्यान बनाए रखें, मौके आते जाएंगे, पकड़ने से चुके नहीं, उचित समय पर लिया, उचित निर्णय आपको बड़ा धनवान बना सकता है, नौकरी से किसी ग्रहन मोह भंग हो सकता है, लेकिन जल्दबाजी में नौकरी न छोड़ें, ग्रहन की तरह ही ये स्थिती होगी, धैर्य रखें, कुछ समय में ये परिशानियां दूर हो जाएंगी, किसी भी निर्णय को लेने से पहले उस पर अच्छे से सोच लें, जल्दबाजी न करें किसी रिष्टेदार की और से कोई शुब समाचार मिल सकता है, जिससे परिवार में खुशी का माहौल होगा, किसी पारिवार एक दोस्त का घर में आग्मन हो सकता है, दोस्तों अगली खुश-किश्मत राशी है, मकर-राशी-मकर वालों के लिए ये ग्रहन का समय कई मायनों में खुशियों के आगाज का समय है. आप शनी की साढ़े साती से परेशान चल रहे थे लेकिन अब शनी वक्री से मारगी हो जाने वाले हैं. अब तक के सारे शुब कर्मों के शुब भल मिलते जाने वाले हैं. आपने जली हुई परेशानी या कष्ट सब का अंत होने का समय आ रहा है। आपको व्यापार के क्षेत्र में आकस्मिक धन मिलने के संकेत है। इसलिए अपना ध्यान उस और बनाए रखें। किसी भी अवसर को हाथ से न जाने दे। पहले कभी नहीं मिला। इतना धन आपको मिल सकता है। सब चमतकारी रूप से होता जाएगा। आप खुश वचन कहने से बचें। कला के क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को किसी के द्वारा उचित मार्ग दर्शन मिल सकता है। जिससे भविष्य उजवल बनने की संभावना है। नौकरी कर रहे हैं। लोगों को अपने लिए नए अवसर प्राप्त होंगे। लेकिन अंदेखी कर आने पर आपके हाथ से निकल भी सकते हैं।